Hello friends, welcome to Pallavi's kitchen. दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक झटपट ब्रेकफास्ट रेसिपी लेके आई हूँ जो हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बहुत ही फटाफट बन जाती है। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।
Pallavi's Kitchen के सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए channel को subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।
दोस्तों, आज हम बनाएंगे instant masala appe, जिसके लिए हमने लिया है एक कटोरी बारीक रवा। इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी दही और अब इन्हें मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे आधा कटोरी पानी और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें यहाँ ये देखना है कि हमारा बैटर एकदम स्मूथ हो और उसमें कोई लम्स ना हो। तो बैटर हमने अच्छे से फेंट लिया है और अब इसे 15 मिनट रख देंगे ताकि रवा अच्छे से फूल जाए। जब तक रवा सेट हो रहा है, हम मसाला बना के तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए पैन में हम डालेंगे दो छोटे चम्मच तेल। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा हम भून लेंगे। जीरा भुन जाने पर इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसे भी दो मिनट चला लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी दो मिनट थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज को दो मिनट भून लेने के बाद इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। इसके बाद दो से तीन बड़े चम्मच बारीक कटी हुई फूल गोभी। इसके बाद दो से तीन बड़े चम्मच ग्रेट किया हुआ कद्दू और साथ ही में दो से तीन बड़े चम्मच बारीक कटी हुई बीन्स। और अब सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और साथ ही में एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब सभी वेजीज थोड़ी सी सॉफ्ट होने तक हम पका लेंगे। यहाँ ध्यान रखिए कि सब्जियाँ हमें ओवर कुक नहीं करनी है, बस उन्हें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना है। दूसरी बात ये कि अगर आपने यहाँ देखा होगा तो मैंने यहाँ सारी ऐसी सब्जियाँ ली हैं जो बच्चे अक्सर खाते नहीं हैं, तो इस तरीके से आप बच्चों को सब्जियाँ भी खिला पाएंगे और उन्हें पता भी नहीं चलेगा। यहाँ आप इन सब्जियों के अलावा और भी कोई सब्जियाँ जो आपके पास अवेलेबल होगी वो यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सब्जियों का कच्चापन निकल गया है और वो थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, तो गैस हम बंद कर देते हैं। पंद्रह मिनट बाद रवा भी फूल कर तैयार हो गया है, तो इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर इस वक्त बैटर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं और इसे थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। तो यहाँ हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं, करीबन एक तिहाई कटोरी, और अब एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
तो बैटर की कंसिस्टेंसी हमें इडली या डोसे के बैटर की जैसी कंसिस्टेंसी होती है, वैसी ही चाहिए। तो ये बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और मिक्स कर देंगे। साथ ही में मसाला जो हमने तैयार किया था, वो भी इसमें ऐड कर देंगे और उसे भी अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। और अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच इनो सॉल्ट और मिक्स कर देंगे। अप्पे स्टैंड ऑलरेडी हमने गरम करने रख दिया था तो इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे ग्रीसिंग के लिए। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके बैटर डाल देते हैं। ढक्कन लगाकर पाँच मिनट इसे पका लेंगे और फिर हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और अप्पे नीचे से आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अब इन्हें पलट देते हैं। ढक्कन रखकर दूसरी तरफ़ से भी इन्हें पका लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और अब आप देख सकते हैं कि नीचे से भी अप्पे अच्छे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो अब इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरीके से सभी अप्पे बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और इंस्टेंट ये अप्पे बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आपको ऐसे ही और भी अलग अलग तरीके से अप्पे की रेसिपी देखनी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।